अभी हम लोग सीखने वाले हैं कि आपको स्माइल कैसे करनी है और इससे आपका stammering कम होगा या ओवरकम होने में आपको हेल्प होगी, या फिर आप बहुत अच्छे से इफेक्टिवली बाहर बात कर सकते हैं यूजिंग स्माइल ओनली। तो मैं इसके लिए आपके सामने तीन तरह की स्माइल रखना चाहूँगा। आप स्माइल को देखेंगे और मुझे ये बताएंगे क्या आपको ये स्माइल मेरी अच्छी लगी या अच्छी नहीं लगी। अगर आपको अच्छी लगती है आप ऐसा करेंगे, अगर नहीं लगती तो आप ऐसा करेंगे। ठीक है, मेरा चेहरा देखें। सबसे पहला स्माइल अच्छा नहीं लगा? ओके, सेकंड स्माइल बीच में लगा, बीच बीच में लगा। थर्ड स्माइल ये अच्छा लगा सभी को। चलो अब मुझे बताइए दोस्तों कि जो फर्स्ट टू स्माइल है जो आपको ओके या अच्छी नहीं लगी और थर्ड में आपको जो अच्छा लगा, क्या डिफरेंस है तीनों में बताइए अनम्यूट करके।
Third one was more realistic.
fake लग रहा था Sir starting में।
बॉडी लैंग्वेज सर आपका अच्छा था और फेशियल एक
ओके,
एक्सप्रेशन भी अच्छा लगा है,
पहला और दूसरा में सर थोड़ा फेक लगा।
देखने को भी अच्छा लग रहा है।
अच्छा लगा थर्ड वाला। अच्छा, फर्स्ट और सेकंड में क्या हुआ?
थर्ड थर्ड वाला सर, थर्ड वाला जो स्माइल था उसमें माउथ आपका बहुत ज्यादा स्ट्रेच हुआ था, यहाँ तक कि टीथ, यस सर, और टीथ भी दिख रहा था, तो ज्यादा अच्छा लग रहा था।
स्ट्रेच हुआ था, राइट, दांत दिखे थे, राइट राइट, दांत दिखे, stretch हुआ।
Okay okay, yes sir.
और पहले दो में क्या प्रॉब्लम हुआ?
पहले दो में कॉन्फिडेंट बहुत लो दिखा सर।
पहले में सर स्ट्रेच नहीं हुआ था।
कौन अ, उसमें ऐसा लगा कि फेक स्माइल सी लग रही।
फेक स्माइल है। और थर्ड में क्या लगा?
Fake smile, real smile.
रियल smile है। तो पहले दो में मेरे लिप्स क्लोज थे और मैं इसको ऐसे स्ट्रेच करा, ये फेक लगता है।
Yes sir.
बट जैसे आपके दांत दिखते वो रियल लगता है।
Fake लगता है।
ठीक है, आप सभी लोग करके देखिए, रियल स्माइल कीजिए, दांत थोड़े दिखाइए, थोड़ा गाल ऊपर जाएगा, आंखें थोड़ी छोटी होती, करके देखिए, थोड़ा सा कीजिए। आप नोटिस करेंगे कि जब आप ऐसे स्माइल करते हैं तो आगे वाला पर्सन आपको देखकर स्माइल करता है। दोस्तों
इम्प्रेस।
जब आप ऐसे स्माइल करते हैं ना, कौन सी वाली, ये करने से आगे वाला पर्सन आपको देखकर स्माइल करता है। इससे बहुत सारे फायदे होते हैं। पहला फायदा आपको ही होता है। क्या होता है? आपका मुंह ओपन हो जाता है, तो इनहेल एक्सहेल अच्छा हो जाता है। दूसरा, आपके गाल स्ट्रेच हो जाते हैं तो एक्सरसाइज हो जाता है। तीसरा, आपका मूड अच्छा बन जाता है। ये हो गया आपकी तरफ से फायदे। अब चौथा फायदा स्माइल करने का ये होता है कि आगे वाला पर्सन आपके स्माइल को देखकर स्माइल करेगा। तो अगर वो पर्सन आपके लिए स्ट्रेंजर है और अगर आपको उस पर्सन से बात करनी है तो बिना एक वर्ड बोले भी आप उस पर्सन से बात कर सकते हैं, just by using your smile. Simple. कैसे? बट ये स्माइल रियल एंड कॉन्टिन्यूअस होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि और छोड़ दिया, प्रॉपर रखना है। कैसे?
समझ में आ रहा है? तो अगर आप ऐसी स्माइल ट्राई करते हैं अपने घर वालों के सामने भी, तो नोटिस करना वो भी आपको देखकर स्माइल करते हैं। अगर आप यही स्माइल किसी इंटरव्यू में ट्राई करते हैं, प्रेजेंटेशन देते समय ट्राई करते हैं, इवन यही स्माइल इफेक्टिव स्पीकर्स अपने स्टेज पे ट्राई करते हैं, जब अपने ऑडियंस को देखते हैं तो स्माइल करते हैं। ऐसा करने से उनका ऑडियंस उनसे कनेक्ट भी होता है बहुत जल्दी। Got it? तो छोटी सी स्माइल बट आपको बहुत अच्छा हेल्प कर सकती है इन your speaking skills. तो आज के बाद जब भी किसी इंसान से मिलोगे, जब भी किसी इंसान से बात करोगे, वो आपके लिए स्ट्रेंजर है या कहीं पे भी जाओगे, मेक श्योर कि आपके चेहरे पे थोड़ी सी स्माइल होनी चाहिए जो आपको हेल्प करेगा उस इंसान से जल्दी इंटरेक्ट करने के लिए। और मेरे तरफ से आपको एक छोटा सा टास्क है, अगर आप करना चाहते हो तो आप कर सकते हैं। घर वालों के सामने या किसी स्ट्रेंजर के सामने या किसी के भी सामने अगर आपको पॉसिबल है स्माइल करके देखे, हो सकता है वो शॉपकीपर हो, हो सकता है कोई भी इंसान हो, उसके सामने स्माइल करके देखे, you will notice वो इंसान आपको देखकर स्माइल करता है। बट थोड़ा सा वेट कीजिएगा, रियल एंड कॉन्टिन्यूस होना चाहिए वो स्माइल। तो लास्ट टाइम जाते जाते करके दिखाइए आपका रियल स्माइल, दिखाइए कैसे करेंगे आप, कीजिए सभी लोग रियल स्माइल करके दिखाइए। Very good. ऐसा करने से आप नोटिस करना आपको ही फायदा होता है स्माइल का। Smile is clear. मैं स्माइल को और डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा थर्ड वीक या फोर्थ वीक में, अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा साइकोलॉजी के हिसाब से। बट अभी के लिए ये समझ लीजिए कि आज के बाद जब भी आप फेसबुक लाइव करेंगे, मेरे सामने बात करेंगे या किसी के भी सामने बात करेंगे, मेक श्योर आपके चेहरे पे थोड़ी सी स्माइल रखेगा। ओके गुड। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं हैंड मूवमेंट के बारे में। So write down the next point, hand movement.